Hope Educational portal में आपका स्वागत है। आज हम तीसरा अध्याय शुरू करने जा रहे हैं। अध्याय का नाम है Godohanam. प्रथमं दृश्यम। मल्लिका मोदकानि रचयन्ती मंदस्वरेण शिवस्तुति करोति। ततः प्रविशति मोदक गंधम अनुभवन् प्रसन्नमना चन्दनः। चन्दनः आहा, सुगन्धस्तु मनोहरः। विलोक्य अये मोदकानि रच्यन्ते। प्रसन्नः भूत्वा आस्वाद्यामि तावत्। मोदकं गृहीतुमिच्छति। मल्लिका सक्रोधं विरम विरम मा स्पृश। एतानि मोदकानि। चन्दनः किमर्थं क्रुध्यसि? तव हस्तनिर्मितानि मोदकानि दृष्ट्वा अहं जिह्वालोलुपता नियन्त्रयितुम् अक्षमः अस्मि। किं न जानासि त्वमिदम्? मल्लिका सम्यक् जानामि नाथ, परम् एतानि मोदकानि पूजानिमित्तानि सन्ति। चन्दनः तर्हि शीघ्रमेव पूजनं सम्पादय, प्रसादं च देहि। अर्थ। मल्लिका लड्डुओं को बनाती हुई धीमी आवाज में शिव की स्तुति करती है। उसके बाद लड्डुओं की सुगंध को अनुभव करते हुए प्रसन्न मन से चंदन प्रवेश करता है। चंदन वाह, सुगंध तो मनोहारी है, देखकर अरे लड्डू बनाए जा रहे हैं। प्रसन्न होकर तो स्वाद लेता हूँ। लड्डू को लेना चाहता है। मल्लिका क्रोध के साथ, रुको रुको, मत छुओ इन लड्डुओं को। चंदन क्यों गुस्सा करती हो? तुम्हारे हाथों से बने लड्डुओं को देखकर मैं जीभ की लालच पर काबू रखने में असमर्थ हूँ। क्या तुम यह नहीं जानती हो? मल्लिका अच्छी तरह से जानती हूँ स्वामी, परंतु ये लड्डू पूजा के लिए हैं। चंदन तो जल्दी ही पूजा करो और प्रसाद को दो। मल्लिका भो, अत्र पूजन न भविष्यति। अहं स्वसखिभ्यः सह श्वः प्रातः काशीविश्वनाथ मंदिरं प्रति गमिष्यामि। तत्र गंगा स्नानं धर्मयात्रां च वयं करिष्यामः। चन्दनः सखिभ्यः सह न मया सह। विषादं नाट्यति। मल्लिका आम। चंपा गौरी माया मोहिनी कपिलाद्याः सर्वाः गच्छन्ति। आथ मया सह तवागमनस्य औचित्य नास्ति। वयं सप्ताहान्ते प्रत्यागमिष्यामः। तावत् गृहव्यवस्था धेनोः दुग्धदोहन व्यवस्था च परिपालय।
अर्थ। मल्लिका, अरे यहाँ पूजा नहीं होगी। मैं अपनी सखियों के साथ कल सुबह काशी विश्वनाथ मंदिर की ओर जाऊंगी, वहां हम गंगा स्नान और धार्मिक यात्रा करेंगी। चंदन सखियों के साथ, मेरे साथ नहीं। दुख का अभिनय करता है। मल्लिका, हाँ। चंपा, गौरी, माया, मोहिनी, कपिला आदि सब जाती हैं। आथ मेरे साथ तुम्हारे आने का कोई औचित्य उचित रूप नहीं है। हम सप्ताह के अंत में तक वापस आ जाएंगी। तब तक घर की व्यवस्था और गाय के दूध को दुहने की व्यवस्था को चलाना। द्वितीयं दृश्यम। चंदनः अस्तु। गच्छ। सखीभ्यः सह धर्मयात्रया आनंदिता च भव। अहं सर्वमपि परिपालयिष्यामि। शिवास्ते सन्तु पन्थानः। चंदनः मल्लिका तु धर्मयात्राय गता। अस्तु। दुग्धदोहनं कृत्वा ततः स्वप्रातराशस्य प्रबन्धं करिष्यामि। स्त्रीवेषं धृत्वा दुग्धपात्रहस्तः नन्दिन्याः समीपं गच्छति। उमा मातुलानी, मातुलानी। चंदनः उमे, अहं तु मातुलः। तव मातुलानी तु गंगास्नानार्थं काशी गता अस्ति। कथय, किं ते प्रियं करवाणि? उमा मातुल, पितामहः कथयति मासानन्तरम् अस्मत् गृहे महोत्सवः भविष्यति। तत्र त्रिशतसेटक्रमितं दुग्धम् अपेक्षते। एषा व्यवस्था भवद्भ्यः करणीया। चन्दनः प्रसन्नमनसा त्रिशतसेटकपरिमितं दुग्धम्। शोभन, दुग्धव्यवस्था भविष्यति एव इति पितामह प्रति त्वया वक्तव्यम्। उमा धन्यवादः मातुल। याम्यधुना। सा निर्गता। अर्थ। दूसरा दृश्य। चंदन ठीक है, जाओ और सखियों के साथ धर्मयात्रा से आनंदित हो। मैं सभी को पाल लूंगा। तुम्हारे रास्ते शुभ हों। चंदन मल्लिका तो धर्मयात्रा हेतु गई। ठीक है। गाय का दूध दुहकर उससे अपने नाश्ते जलपान का प्रबंध करूंगा। स्त्री का वेश धारण करके दूध के हाथ में लिए नंदिनी गाय के पास जाता है। उमा मामी, मामी। चंदन हे उमा, मैं तो मामा हूँ। तुम्हारी मामी तो गंगा स्नान के लिए काशी गई है। कहो, क्या तुम्हारा भला करूं? उमा मामा, दादाजी कहते हैं महीने भर बाद हमारे घर में उत्सव होगा, तब 300 लीटर तक दूध चाहिए। यह व्यवस्था आपको ही करनी है।
चंदन प्रसन्न मन से तीस लीटर मात्रा माप में दूध। सुंदर दूध की व्यवस्था हो जाएगी ही, ऐसा दादाजी को तुम कह दो। उमा, धन्यवाद मामा, अब जाती हूँ। वह चली गई। संध्या विच्छेदः वा। तृतीय दृश्यम। चंदनः प्रसन्नो भूत्वा अलिषु गणयन् अहो सेटकत्रिष्टकानि पयांसि अनेन तु बहुधनं लप्स्ये। नंदिनी दृष्ट्वा भो नंदिनी, तव कृपया तु अह धनिकः भविष्यामि। प्रसन्नः सह धेनोः बहुसेवा करोति। चंदनः चिन्तयति मासान्ते एव दुग्धस्य आवश्यकता भवति। यदि प्रतिदिनं दोहनं करोमि तर्हि दुग्धं सुरक्षितं न तिष्ठति। इदानीं किं करवाणि? भवतु नाम मासान्ते एव सम्पूर्णतया दुग्धदोहनं करोमि। एवं क्रमेण सप्तदिनानि व्यतीतानि। सप्ताहान्ते मल्लिका प्रत्यागच्छति। मल्लिका प्रविश्य स्वामिन् प्रत्यागता अहम् आस्वादय प्रसादम्। चंदनः मोदकानि खादति वदति च। चंदनः मल्लिके, तव यात्रा तु सम्यक् सफला जाता। काशीविश्वनाथस्य कृपया प्रिय निवेदयामि। मल्लिका साश्चर्यम् एवं धर्मयात्रातिरिक्तं प्रियतरं किम्? अर्थ तृतीय दृश्य। चंदन प्रसन्न होकर अंगुलियों पर गिनता हुआ, अरे तीन सौ लीटर दूध, इससे तो बहुत धन प्राप्त करूंगा, पाऊंगा। नंदिनी को देखकर, हे नंदिनी, तुम्हारी कृपा से तो मैं धनी हो जाऊंगा। प्रसन्न होकर वह गाय की बहुत सेवा करता है। चंदन सोचता है, मास महीने के अंत में ही दूध की जरूरत है। यदि हर रोज दुहने का काम करता हूं तो दूध सुरक्षित नहीं रहता है। अब क्या करूं? ठीक है, महीने के अंत में ही पूरी तरह से दूध को दुहने का काम करता हूं, करूंगा। इस प्रकार क्रमानुसार सात दिन बीत गए। सप्ताह के अंत में मल्लिका वापस आती है। मल्लिका प्रवेश करके, स्वामी मैं वापस आ गई, प्रसाद को खाओ। चंदन लड्डुओं को खाता है और बोलता है। चंदन मल्लिका, तुम्हारी यात्रा तो ठीक प्रकार से सफल हो गई। काशी विश्वनाथ की कृपा से प्रिय निवेदन करता हूँ। मल्लिका आश्चर्य के साथ, ऐसा है, धर्मयात्रा के अतिरिक्त अधिक प्रिय क्या है?
चन्दनः ग्रामप्रमुखस्य गृहे महोत्सवः मासान्ते भविष्यति। तत्र त्रिशतसेटकमितं दुग्धम् अस्माभिः दातव्यम् अस्ति। मल्लिका किन्तु एतावन्मान दुग्धं कुतः प्राप्स्यामः? चन्दनः विचारय मल्लिके। प्रतिदिनं दोहनं कृत्वा दुग्धं स्थापयामः चेत् तत् सुरक्षितं न तिष्ठति। अत एव दुग्धदोहनं न क्रियते। उत्सवदिने एव समग्रं दुग्धं धोक्ष्यावः। मल्लिका स्वामिन्, त्वं तु चतुरतमः। अत्युत्तमः विचारः। अधुना दुग्धदोहनं विहाय केवलं नन्दिन्याः सेवाम् एव करिष्यावः। अनेन अधिकाधिकं दुग्धं मासान्ते प्राप्स्यावः। द्वावेव धेनोः सेवायां निरतौ भवतः। अस्मिन् क्रमे घासादिकं गुडादिकं च भोज्यतः। कदाचित् विषाणयोः तैलं लेप्यतः तिलकं धार्यतः रात्रौ नीराजनेनापि तोष्यतः। चन्दनः मल्लिके। आगच्छ। कुंभकार प्रति चलावः। दुग्धार्थं पात्रप्रबन्धोऽपि करणीयः। द्वावेव निर्गतौ। अर्थ चंदन गांव के प्रधान के घर में महीने के अंत में महोत्सव होगा। वहां तीन सौ लीटर दूध हमें देना है। मल्लिका किंतु इतनी मात्रा में दूध हमें कहां से मिलेगा? चंदन सोचो मल्लिका, हर रोज दूह करके हम दूध को रखते हैं, यदि वह सुरक्षित न रहे तो। इसलिए गाय का दोहन कार्य नहीं किया जा रहा है। उत्सव के दिन ही सारा दूध दुह लेंगे। मल्लिका हे स्वामी, तुम तो बहुत चतुर हो, बहुत सुंदर विचार है। अब दूध दुहना छोड़कर केवल नंदिनी की सेवा ही करेंगे। इससे अधिक से अधिक दूध को महीने के अंत में प्राप्त करेंगे। दोनों ही गाय की सेवा में लगे होते हैं। इसी तरह वे घास व गुड़ आदि खिलाते हैं। कभी सींगों पर तेल लगाते हैं, तिलक लगाते हैं, रात में जल आदि से भी संतुष्ट करते हैं। चंदन मल्लिका, आओ कुम्हार के घर की ओर चलते हैं। दूध के लिए बर्तन का प्रबंध भी करना है। दोनों ही निकलते हैं। संध्या विच्छेदः वा। चतुर्थं दृश्यम। कुंभकारः घटरचनाया लीनः गायति। ज्ञात्वापि जीविका हेतोः रचयामि घटान्हम्। जीवन भंगरं सर्वं यथैष मृत्तिका घटः। अर्थ चौथा दृश्य। कुम्हार घड़े बनाने में व्यस्त है और गाता है। मैं जानकर भी जीविका जीवन के लिए साधन के कारण ही इन घड़ों को बनाता हूँ। सारा जीवन टूटकर नष्ट होने योग्य है, जैसे यह मिट्टी का घड़ा टूटकर समाप्त होने योग्य है।
चन्दनः नमस्करोमि तात। पञ्चदश घटान् इच्छामि। किं दास्यसि? देवेश कथं न? विक्रयणाय एव एते। गृहाण घटान्। पञ्चशतोत्तररूप्यकाणि च देहि। चन्दनः साधु। परं मूल्यं तु दुग्धं विक्रीय एव दातु शक्यते। देवेशः क्षम्यतां पुत्र। मूल्यं विना तु एकमपि घटं न दास्यामि। मल्लिका स्वाभूषण दातुमिच्छति तात। यदि अधुनैव मूल्यम् आवश्यकं तर्हि गृहाण एतत् आभूषणम्। देवेशः पुत्रिके। नाहं पापकर्म करोमि। कथमपि नेच्छामि त्वाम् आभूषणविहीना कर्तुम्। न तु यथाभिलषितान् घटान्। दुग्धं विक्रीय एव घटमूल्यं ददातु। उभौ धन्योऽसि तात। धन्योऽसि। अर्थ। चंदन हे तात। नमस्कार करता हूँ। पंद्रह घड़े चाहता हूँ। क्या दोगे? देवेश क्यों नहीं? बेचने के लिए ही हैं ये। घड़ों को ले लो और पांच सौ रुपए दे दो। चंदन ठीक है, परंतु मूल्य दाम तो दूध को बेचकर ही दिया जा सकता है। देवेश हे पुत्र क्षमा करो, बिना मूल्य दान के एक भी घड़ा नहीं दूंगा। मल्लिका अपने आभूषणों को देना चाहती है। हे तात, यदि अभी कीमत देना आवश्यक जरूरी है तो यह जेवर ले लो। देवेश बेटी, मैं पाप का काम नहीं करता हूँ। तुम्हें आभूषण विहीन कभी भी नहीं करना चाहता हूँ। इच्छानुसार घड़ों को ले जाओ, दूध को बेचकर ही घड़ों की कीमत दे देना। दोनों तात, आप धन्य हो, धन्य हो। पंचमं दृश्यम मासानन्तरं संध्याकालः। एकत्र रिक्ताः नूतनघटाः सन्ति। दुग्धक्रेतारः अन्ये च ग्रामवासिनः अपरत्र आसीनाः। चन्दनः धेनु प्रणमय मंगलाचरण विधाय मल्लिकाम् आह्वयति। मल्लिके सत्वरम् आगच्छ। मल्लिका आयामि नाथ। दोहन आरभस्व तावत्। चन्दनः यदा धेनोः समीपं गत्वा दोग्धुम् इच्छति तदा धेनुः पृष्ठपादेन प्रहरति। चन्दनश्च पात्रेण सह पत्ति नन्दिनी दुग्धं देहि। कि जातन्ते? पुनः प्रयासं करोति। नन्दिनी च पुनः पुनः पादप्रहारेण ताडयित्वा चन्दन रक्तरञ्जितं करोति। हा, हतोस्मि। चीत्कारं कुर्वन् पत्ति सर्वे आश्चर्येण चन्दनम् अन्योन्य च पश्यन्ति। अर्थ। महीने भर बाद का सायंकाल। इकट्ठे ही खाली नए घड़े हैं। दूध खरीदने वाले और दूसरे गांववासी दूसरी ओर खड़े हैं।
चंदन गाय को प्रणाम करके मंगलाचरण पूजा करके मल्लिका को बुलाता है, हे मल्लिका, जल्दी आओ। मल्लिका आती हूँ स्वामी, तब तक दुहना शुरू करो। चंदन जब गाय के पास जाकर दुहना चाहता है तब गाय पिछले पैर से मारती है और चंदन बर्तन के साथ गिरता है। हे नंदिनी, दूध दो, तुम्हें क्या हो गया? फिर से कोशिश करता है और नंदिनी बार बार पैर की चोट से मारकर चंदन को लहूलुहान कर देती है। हाय, मैं मार दिया गया। चीखते हुए गिरता है। सभी आश्चर्य से चंदन और एक दूसरे को देखते हैं। मल्लिका चीत्कारण श्रुत्वा झटिति प्रविश्य, नाथ की जातम कथ त्वं रक्तरंजितः? चन्दनः धेनोः दोग्धुम् अनुमतिम् एव न ददाति। दोहन प्रक्रियाम् आरभमाणम् एव ताडयति मा। मल्लिका धेनु स्नेहेन वात्सल्येन च आकार्य दोग्धु प्रयत्ते, किंतु धेनुः दुग्धहीना एव इति अवगच्छति। मल्लिका चंदन प्रति, नाथ, अत्यनुचितं कृतम् आवाभ्यां यत् मासपर्यन्तं धेनोः दोहनं कृतम्। सा पीडाम् अनुभवति, अत एव ताड्यति। चन्दनः देवी, मयापि ज्ञातं यत् अस्माभिः सर्वथा अनुचितमेव कृतं यत् पूर्णमासपर्यन्तं दोहनं न कृतम्, अत एव दुग्धं शुष्कं जातम्। सत्यमेव उक्तं, कार्यमद्यतनीय यत् तदद्यैव विधीयताम्। विपरीते गतिर्यस्य स कष्टं लभते ध्रुवम्। मल्लिका आम भर्तः, सत्यमेव मयापि पठितं यत् सुविचार्य विधातव्यं कार्यं कल्याणकारिणा। यः करोत्यविचार्यैतत् स विषीदति मानवः। किन्तु प्रत्यक्षतया अद्य एव अनुभूतम् एतत्। सर्वे दिनस्य कार्यं तस्मिन्नेव दिने कर्तव्यम्। यः एवं न करोति सः कष्टं लभते ध्रुवम्। अर्थ, मल्लिका चीख को सुनकर जल्दी प्रवेश करके, स्वामी, क्या हुआ? कैसे तुम लहूलुहान हो गए? चंदन गाय दूध दुहने की अनुमति ही नहीं दे रही है। दुहने का काम शुरू करते ही मुझे मारती है। मल्लिका गाय को प्यार और पुचकार से बुलाकर दुहने की कोशिश करती है, किंतु गाय तो दुधविहीन है, यह समझ जाती है। मल्लिका चंदन की ओर, हे स्वामी, हम दोनों ने बहुत अनुचित किया कि महीने भर तक गाय का दोहन नहीं किया। वह पीड़ा दर्द को अनुभव कर रही है, इसलिए मारती है।
चंदन, हे देवी, मुझे भी लगा कि हमने पूरी तरह से समुचित ही किया कि पूरे महीने तक दोहन नहीं किया, इसीलिए दूध सूख गया। सत्य ही कहा गया है, आज का जो काम है उसे आज ही करना चाहिए। जिसकी गति, काम करने का तरीका उल्टी होती है, वह निश्चय ही कष्ट पाता है। मल्लिका, हाँ स्वामी, सच ही मैंने भी पढ़ा है, यत्कल्याण चाहने वाले मनुष्य के द्वारा अच्छी तरह से सोच विचार कर काम को करना चाहिए। जो व्यक्ति बिना विचार किए काम करता है वह दुखी होता है। किंतु प्रत्यक्ष रूप से आज ही यह अनुभव किया। दिन का काम उसी दिन ही करना चाहिए। जो ऐसा नहीं करता है वह निश्चित कष्ट को अनुभव करता है। जवनिका पतन सर्वे मिलित्वा गायन्ति आदानस्य प्रदानस्य कर्तव्यस्य च कर्मणः। क्षिप्रं क्रियमाणस्य कालः पिबति तद्रसम। अर्थ, पर्दा गिरता है, सभी मिलकर गाते हैं। लेने के, देने के और कहने योग्य अन्य कर्म के शीघ्र न किए जाने पर समय उसका रस, आनंद पी जाता। हमारे चैनल Hope Educational portal को सब्सक्राइब करें। हमारे नए वीडियो की तत्काल सूचना के लिए घंटी के आइकन पर क्लिक करें।